सो हे हेलो namaskar गाइस, उम्मीद करता हूँ आप सब होंगे एकदम बढ़िया भरी गर्मी में, क्योंकि अभी गर्मी का महीना है। वो अलग बात है कि आप वीडियो कब देख रहे हैं ठंड में बैठ के। सो बाय the way आज की जो वीडियो है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो जो है स्पेशली मैं लाया हूँ एक अपने भाई या फिर सब्सक्राइबर की सुझाव से, एडवाइस से, कमेंट से, या फिर कह लें उनकी क्वेरी से। तो ठीक इसी तरह अगर आपके माइंड में भी कोई डाउट है या फिर वीडियो देखने के बाद कोई डाउट रहे, देन कमेंट ज़रूर करिए। अगर ये जैसे कि मैं आपके लिए भी कॉमेंट में रिप्लाई या फिर स्पेशली आपके लिए एक वीडियो तैयार कर सकूँ। तो ये भाई थे स्क्रीनशॉट में आपने देख लिया होगा। So by the way start करते हैं आज की वीडियो। तो आज की वीडियो में हम क्या बकैती करने वाले हैं, क्या नई इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं, तो आपने थंबनेल में देखा ही होगा। सो बाय द वे आज हम बकैती मतलब <laughs> इन्फॉर्मेशन देंगे इस कैमरे के बारे में। इसका रिव्यू बिल्कुल नहीं करेंगे कि कौन सा कैमरा है, क्या इसकी क्वालिटी है वगैरह, कुछ नहीं। बाकी हम स्पेशली जानेंगे, जैसे कि भाई की कमेंट में था कि कुछ basic settings, और मैं बता दूं ये जो है ये Part -1 होगा, क्योंकि एक ही पार्ट में मैंने सोचा कि सब कुछ बताना काफ़ी पॉसिबल सा नहीं है और होगा तो काफ़ी लेंथी होगी, बोरिंग सी होगी, तो हम पार्ट वाइज करेंगे। तो ये Part -1 है जिसमें हम एक dslr की basic settings जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, specially for beginners, part 1 है ये, तो beginners के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगी। कहाँ से क्या करेंगे, कहाँ से क्या नहीं करेंगे, सब कुछ जानेंगे इस video में। सो बने रहिए इस वीडियो के अंत तक। सो वीडियो के आगे बढ़ाने से पहले एक चीज़ और बता दूं कि आज मेरे कैमरे ने और मैंने एक से कपड़े पहने हैं, तो जो कि काफ़ी अच्छी बात है, एकदम रेड रेड। <laughs> सो गाइज़ मैं अब डायरेक्टली बैक कैमरे की तरह हेल्प से आपको समझाऊंगा, जैसे कि आपको ज़्यादा दिखे और ज़्यादा समझ में आए। सो, जैसे कि मैंने कहा यह है nikon d7000 का मॉडल, निकॉन सीरीज़ का ओवरऑल। तो हम सबसे पहले लोग स्टार्टिंग से वीडियो बताते हैं कि dslr को ऑन वगैरह कहाँ से करें, बट मैं उल्टा बताऊँगा आज, मतलब दिखाऊंगा मैं स्टार्टिंग से फ्रंट से बैक तक के सारे फंक्शंस बताऊँगा। Part -1 में कुछ बेसिक सी ऊपर ऊपर से हम settings जानेंगे dslr के बारे में, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट होती हैं एज ए बिगिनर। तो सबसे पहले हम लेंस से स्टार्ट करेंगे, जो कि इसके स्विचेस वगैरह होते हैं। तो लेंस में जो सबसे पहले हमें दो बटन्स मिलते हैं इसमें, बाकी तो हमें एडजस्टमेंट का मिलता है focus and zoom and zoom out का। तो दो बटन्स काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, जो कि होता है ए एंड एम। ए का मतलब होता है ऑटो एंड एम का मतलब है मैनुअल, एंड ये लेंस है तो ऑटो का मतलब है auto focus and manual focus. तो मेक श्योर कि हमेशा आप ऑटो फोकस में रखें, आ, तो आपका dslr खुद ऑटोमेटिक जो लेंस है वो फोकस करेगी आपके ऑब्जेक्ट की तरफ। वहीं अगर आप मैनुअल पे रखेंगे तो मैनुअल में आपको खुद ये रिंग घुमा के फोकस पे लाना पड़ेगा अपना ऑब्जेक्ट, जो कि काफ़ी थोड़ा मुश्किल होता है for specially beginners. And then आपको वी आर जो है ये ऑन ऑफ, वी आर का मतलब होता है जैसे कि आपकी इमेज जो है वो स्टेबलाइज्ड रहेगी जब आप क्लिक करेंगे, जैसे कि विंडी एरिया में अगर आप क्लिक करेंगे या फिर कैमरा शेक हो रहा है थोड़ा सा, तो आपका कैमरा ऑटोमेटिकली स्टेबलाइज फोटो लेगा अगर आप ये ऑन रखेंगे कुछ इस तरीके से। तो, तो ये हो गई कुछ लेंस की बात। एंड ये है eighteen one zero five one forty M M की लेंस, अठारह एक सौ चालीस एम एम की लेंस है ये निकॉन की। एंड देन हम बात करते हैं सीधे dslr की तरफ। देन हमें मिलता है निकॉन इसमें ऑफ ऑन का बटन।
कुछ इस तरीके से इसको ऑन कर सकते हैं आप। एंड आफ्टर that ये जो इसके अंदर रखा हुआ है, जिस अगर आप इसको प्रेस करेंगे काफ़ी देर तक तो आपको फोकस मिलेगा। एंड जब आपको टाइटली प्रेस करेंगे अंदर तक तो आपका वो DSLR इमेज को कैप्चर कर लेगा। एंड ये यहाँ पे लगी हुई है लाइट फोकस के लिए। बाय the way हम यहाँ पे आते हैं जब हम, तो आप फ्लैश कंपलसरी होता है एंड लो लाइट में यूज़ करना, तो फ्लैश आप यूज़ करें कुछ इस तरीके से easily. And day day time में इस भी इसको यूज़ कर सकते हैं। एंड यहाँ पे आपको मिल जाते हैं काफ़ी सारे मैनुअल्स के लिए, मतलब मोड्स। मैनुअल में हमेशा ही क्लिक करने की कोशिश करें, बट अगर आपको कुछ भी सेटिंग समझ में नहीं आ रही है देन आप ईजिली वही बात है कि ऑटो पे आप स्विच कर सकते हैं इसको। बाकी काफ़ी सारे मोड्स हैं, जैसा कि मैंने कहा कि फर्स्ट पार्ट है ये, तो हम सारे मोड्स किसी और वीडियो में स्पेशली डिस्कस करेंगे। इसमें हम सिर्फ मैनुअल मोड को करेंगे। ऑटो मोड में अगर आप स्विच करेंगे तो उसमें कुछ वीडियो बनाने वाली है ही नहीं, क्योंकि इसमें DSLR सारा कुछ अपने आप देखेगा। तो मैनुअल मोड में हम यहाँ पे इंफॉर्मेशन का बटन दबाएंगे, स्क्रीन पर डिस्प्ले लाएंगे। अब देखिएगा इस DSLR में जो मेन तीन सेटिंग होती है, तीन चार मेनली फोकस एक अच्छी फ़ोटो के लिए वो होती है shutter speed, ISO, aperture and exposure भी। तो ये चीज़ एंड वाइट बैलेंस काफ़ी चीज़ें आती हैं, बट ये चीज़ें कुछ बेसिक्स ही हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होती हैं। तो इन चीज़ों को हमेशा बारीकी से ध्यान में रखें। एंड कैसे क्या कौन सी सिचुएशन में मैनुअल मोड में अलग अलग रखना पड़ता है। तो आप shutter speed के लिए जो है यहाँ पे ये वाला जो डायल है आपका ट्रिगर, एक टाइप का डायल कुछ भी बोल लें, तो इसको आप रोटेट करेंगे तो आप shutter speed रिड्यूस या फिर इंक्रीज़ कर सकते हैं किसी भी DSLR में। एंड अगर इसके सामने की बात करें तो निकॉन में हमें मोस्टली सामने मिलता है, तो इससे जो है आप अपर्चर को एडजस्ट कर सकते हैं कुछ इस तरीके से। तो अपर्चर कुछ इस तरीके से एडजस्ट कर सकते हैं। अपर्चर आपको सिचुएशन में है कि आपको ब्लरी बैकग्राउंड चाहिए या फिर क्या ओवर एक्सपोज फोटो चाहिए या फिर क्या चाहिए, तो उसी हिसाब से आपको रखना पड़ता है। iso की बात करूँ तो आइए nikon d7000, तो इसमें निकॉन डी सेवन वाली जितनी भी सीरीज है उसमें ऐसे ही होता है। तो iso के लिए यहाँ पे लिखा हुआ है आपको सभी DSLR में मोस्टली अगर आपका DSLR अच्छी कंडीशन में है सभी बटन्स के ऊपर आपको मिल जाएगा लिखा हुआ कि कौन से बटन से क्या होता है। तो iso पे आपको होल्ड करके रखना है एंड फिर आपको ये जो डायल है इसको आप करेंगे तो अगर आप ऊपर वाले settings पे करेंगे तो iso आपका ऑटोमेटिकली एडजस्ट होगा। iso सेंसिटिविटी जो कि मैं नहीं रखता हूँ इसको, मैनुअल पे है तो हम यहाँ पे मैनुअली iso अपना एडजस्ट कर सकते हैं जितना भी रखना चाहें। काफ़ी बार होता क्या है गाइस, काफ़ी लोग iso वगैरह बहुत बढ़ा लेते हैं और अपर्चर भी बहुत मतलब अच्छी फ़ोटो के लिए करते हैं, बट फिर भी उनकी फ़ोटो काफ़ी डल आती है। बट वो एक चीज़ भूल जाते हैं कि उनका जो एक्सपोज़र होता है ना, कभी-कभी यहाँ से जो आप देखेंगे एक्सपोज़र होता है ये वाला, ये वाला जो है उनका कुछ ऐसे मतलब कि माइनस पे लगा होता है, बट वो उस चीज़ को ध्यान नहीं देते हैं। तो ये अगर आपका बहुत ही माइनस पे लगा हुआ है, माइनस टू पॉइंट ओ वगैरह पे, जीरो पे, तो आपकी फ़ोटो आप कितना भी iso वगैरह बढ़ा लें बहुत ही डल आएगी। एंड अगर ये प्लस पे भी लगा हुआ है तो आप कितना भी iso कम वगैरह कर लें बहुत ही ओवर एक्सपोज फोटो आएगी। तो एक्सपोज़र भी काफ़ी ज़्यादा मायने रखता है। मेक श्योर कि आपका एक्सपोज़र सिचुएशन के हिसाब से सही है, ना ज़्यादा कम है ना ज़्यादा मतलब ज़्यादा है। तो अगर आप वहीं लाइव व्यू चाहते हैं कि आप या तो आप इससे आई व्यू फाउंडर से फ़ोटो क्लिक कर सकते हैं, कुछ इस तरीके से दिखेगा जैसे कि आपको, एंड या फिर आप नहीं क्लिक कर पाते हैं अगर इससे सही सलामत, या फिर आँख में आपकी आईज़ में कुछ प्रॉब्लम है, देन आप इजीली लाइव व्यू पे क्लिक करके आप लाइव सीधा प्रसारण फ़ोटो क्लिक कर सकते हैं। सीधे इसको क्लिक करके रखना है, बस कुछ इस तरीके से होल्ड करके रखना है एंड आपकी फ़ोटो हो जाएगी यहाँ पे तैयार। अभी एसडी कार्ड में मेरे कुछ है नहीं, तो एसडी कार्ड नहीं है तो डेमो वर्जन ही कीजिएगा, इसमें इंटरनली स्टोरेज नहीं मिलता है। सो लाइव व्यू में आप खींच सकते हैं। बाकी यहाँ पे काफ़ी सारे बटन्स मिलते हैं, यहाँ से आप प्रीव्यू अपना देख सकते हैं, जो भी आपने फ़ोटो खींचा होगा अभी लेटेस्ट वो यहाँ से आप डिलीट कर सकते हैं अपने कोई भी फ़ोटो को। एंड यहाँ से आप मेनू काफ़ी सारी मिलेंगी, इसमें बहुत सारी बारीकी से मेनू है। अगर आप beginners हैं तो किस, किसी भी हालत में अंदर की ज़्यादा सेटिंग को छेड़े ना, क्योंकि बहुत महंगा पड़ सकता है वो आ, मतलब खुद कंट्रोल करना। तो इसीलिए इसको हम पार्ट टू या पार्ट थ्री जब भी आप कहेंगे तब हम, मतलब जब भी नेक्स्ट वीडियो आएगी तब हम उसमें बारीकी से एकदम इन settings के बारे में जानेंगे। बाकी यहाँ पे जो है आपको प्लस का मतलब यहाँ पे आप क्वालिटी देख पाएंगे इमेज की जूम करके कि कितनी क्या क्वालिटी है क्या नहीं। फ्लैश का यूज़ करूँगा तो यहाँ से आप प्लस के आइकन से जो है जूम कर पाएंगे एंड माइनस के आइकन से जूम आउट कर पाएंगे। जैसे कि आप देख पाएंगे किससे कैसे पिक्सल्स आ रहे हैं, कैसे मतलब क्वालिटी आ रही है कैसी नहीं। तो ओवरऑल ये हैं कुछ बटन्स इसके बेसिक से, और देखा जाए तो काफ़ी कम बटन्स हैं, बट वही बात है कि मेनू के अंदर जब आप जाते हैं तो आपको काफ़ी सारी settings मिलती हैं, जिसमें अगर आप छेड़खानी करेंगे बिना मतलब आइडिया के, बिना जाने हुए, तो काफ़ी रिस्क है। एंड कैसे क्या वाईफाई वगैरह चलाएंगे सब हम अगली video में जानेंगे ऑफ के। एंड मेक श्योर कि आप जब dslr यूज़ कर रहे हैं कहीं भी, तो शादी वगैरह में या फिर कहीं भी यूज़ करते हैं तो आप थोड़ा आप कॉटन या फिर जो माइक्रोफाइबर का कपड़ा आता है उसे आप लेंस के फ्रंट पार्ट को क्लियर करते रहें। कभी कभी होता क्या है डस्ट आ जाती है, इसकी वजह से आपको फ़ोटो या तो आउट ऑफ फोकस रहता है या तो हर फोटो में उसके पार्टिकल्स नज़र आएंगे। तो ये काफ़ी बारीकी चीज़ है। एंड यूवी फिल्टर एंड इसके हुड का काफ़ी यूज़ होता है, ये ज़रूर आप इस्तेमाल करें। एंड हो सके तो कवर भी प्रोडक्शन के लिए यूज़ करें, जैसे कि आपकी बॉडी बची रहे डैमेज होने से एंड कैमरे बचने के टाइम काफ़ी अच्छे प्राइस मिल पाएँ। सो बाय the way उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। एंड कुछ सो बाय the way guys उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। एंड ऐसे ही कोई और डाउट हो अगर आपके मन में वीडियो देखने के बाद या फिर और कोई भी मतलब क्वेरी या फिर कुछ भी हो, then please just do comment now, reply दूंगा ज़रूर। एंड मिलते हैं अगले पिछले video में, तब तक के लिए tata bye bye, see you soon and do subscribe for more updates.